आज मैं आपसे कुछ ऐसी important tips share करूँगा जिससे कि आपको अगर आपको weight loss करना है या आपको अपनी healthy life को maintain करना है तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं जो पहली चीज है उसका आपको ध्यान रखना है वो है आपको processed foods से बचना है market के ज processed foods जो कि processed foods मतलब क्या होता है जो आपके package के अंदर में आते हैं package के अंदर में pack होके आते हैं वो ज्यादातर processed होते हैं उसके अंदर कई chemicals मिला जाते हैं कई preservatives मिला जाते हैं तो उन चीजों से बचने की try करें और उन foods में आप try करें कि आप healthy fats खा रहे हैं यह ensure करें like omega 3s उस के साथ consume कर रहे हो carb और protein का तो आपको साथ में ध्यान रखना ही है क्योंकि आपको एक balanced meal भी maintain करनी है तो कुछ लोग जो weight loss की journey के दोरान में ध्यान रखने की calories पे बहुत ज्यादा focus करते हैं calories को track करते हैं macro micro को track करते हैं वो एक अच्छी habit है no doubt but उसके साथ में आपको यह भी जाएगी जब आप mindful eating करने लखेंगे और वही चीज है अभी जो मैं third point बताने वाला हूँ आपको यहां आपको ध्यान देने की जरूरत है कि आपकी body की requirement क्या है body की needs क्या है आपकी body की जरूरत हो को आप बहतर समझ सकते हैं तो mindful eating वही है आप अपनी portion को समझें कि आपकी body क कितनी जरूरत है खाने की आप उससे ओवर एटिंग से बचेंगे अगर ओवर एटिंग करेंगे तो आपके weight gain जैसी problems और कई सारे health issues आपकी body में आपको देखने को मिलेंगे तो वहां आपको ध्यान रखने की जरूरत है वही mindful eating है rainbow का मतलब हो गया colorful veggies and colorful fruits यह आप अपने diet मे रोजाना add करें जिससे कि आपको कई तरह के vitamins and minerals आपकी body में जा सके और ना कि सिर्फ आपकी digestion में यह सिर्फ help करेंगे बलकि आपकी multiple organs और उसकी growth के लिए भी बहुत जादा important है तो veggies and fruits को add जरूर करें different types के इन बातों का ध्यान रखके आप अपनी body को बहुत अच्छा nourishment दे सकते हैं आप ध्यान रखें कि छोटी-छोटी चीजों से ही अच्छे changes देखने को मिलते हैं body में तो यह बहुत जादा कुछ hectic चीज नहीं है आपको simple चीजों का ध्यान रखना है market की खाने की चीजों से बचना है और अपने घर की खाने को जादा importance देनी है जब आप ऐसा क करेंगे तो आपको positive changes जरूर देखने को मिलेंगे हम मिलते हैं next video में तब तक के लिए मुझे इजाज़त दिए मैं हर्च शर्मा आपसे next video मिलता हूं धन्यवाद